अगर आप चेक से पेमेंट करते हैं तो यहाँ खबर आपके लिए बुरी हो सकती है क्योंकि मोधी सरकार डिजिटल ट्रांजिक्शन को बढ़ावा देने के लिए चेक के माध्यम से लेंदेन बंद करने के बारे में विचार कर रही है अखिल भारतिय वैपारी परिसंग का कहना है कि सरकार चेक से होने वाले लेंदेन पर जल्द ही रोक लगा सकती है CAIT के जनरल सेकरेटरी प्रवीन खंडेवाल के मताबिक सरकार डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा दे रही है क्योंकि सरकार अर्थव्यवस्ता को कैशलेस एकोनोमी बनाने पर जोर दे रही है ऐसे में डिजिटल पेमेंट को बढ़ाने के लिए सरकार क्रेडिट और डेविट कार्ड के माध्यम से भुकतान करने के पक्ष में है खंडेवाल ने बताया कि अभी सरकार नोट की छपाई पर 25,000 करोड रुपे खर्च करती है वही इन नोटों की सुरक्षा पर 6,000 करोड रुपे के खर्च किया जाता है इस तरह नोटों की छपाई और रख रखाओं में कुल 31,000 करोड का खर्च किया जाता है यदि सरकार कैशलेस एकोनोमी बनाने में काम्याब होती है तो इससे खर्च में बड़ी कमी आएगी जबकि 95% ATM कार्ड सिर्फ कैश निकालने के लिए इस्तमाल किये जाते हैं कि जाजिए याजरेपसी जाशी झालाट खायओ कर लेटर में काश इस कर दो खम आएगी के लेचानी है इस व जाढ च की किया जाना फ Morning Corp Market च च आजिसे लेट Sureं के लोथ बड़ी में दे participate आपस्ते, 15 फिर्शरेंस इंञ about 15 कोण्रेंस अवाराी नह कहते हैं पर जब फिर्शरें वे范 खी फिर्फचिछी है फिर्ट मेंटास् फिर्टी शथ्तिज हो अच्टिए किघ नहीं कोई कि रॉय खिrèsosenda and credit card, the future mode of payment in India, and it is certainly going to be very important for our business, and people will be coming to our showrooms, showing their debit and credit cards, and if we don't have the mechanism to accept those debit and credit cards, certainly we are going to lose our business. Therefore, I appeal to all the traders across the country to join hands with the CENT and MasterCard in our endeavour to promote debit and credit card and net banking payment systems in the country. In this conference we are going to deliberate a lot on these subjects and definitely we will come with a complete roadmap for entire nation and I am sure your cooperation will be there to make all these efforts getting due success. Thank you very much.